नमस्कार सभी साथियों को, स्वागत करता हूं सभी का इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है study with PN Lodha. साथियों, reet mains exam 2023 के लिए शैक्षिक परिदृश्य से ऑल टॉपिक से आपके लिए पेपर नंबर 12 लेकर आया हूं। देखिए, 30 टेस्ट की ये सीरीज चलाई जा रही है जिसमें प्रत्येक टेस्ट में आपके 20 प्रश्नों को सम्मिलित किया जा रहा है। टोटल 600 प्रश्नों को इस टेस्ट सीरीज में सम्मिलित किया जाएगा, जिसमें से मेरा ये मानना है कि आपके एग्जाम में इस टॉपिक से, संपूर्ण टॉपिक से, जैसे शैक्षिक परिदृश्य के अंतर्गत आपके शैक्षिक नवाचार आता है, जो निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009-2011 है, वो भी आता है। फ्लेगशिप योजनाएं हैं, जन कल्याणकारी योजनाएं हैं। साथ ही आपके ICT का जो टॉपिक है, शिक्षण अधिगम के जो नवाचार है, विद्यालय प्रबंधन समिति है, NEP 2020 है, इन सभी चीज़ों को बिल्कुल आप कंप्लीट कर सकते हो इन 30 टेस्टों के माध्यम से। तो टेस्ट सीरीज को लगातार फॉलो कीजिएगा साथियों। शुरू करेंगे आज के इस वीडियो को। ये जो टेस्ट है लेवल 1 के लिए भी उपयोगी है और लेवल 2 के लिए भी उपयोगी है। तो चलिए पहला प्रश्न देखेंगे। आपके प्रश्न संख्या 1 में आपसे क्या पूछा जा रहा है। देखिए, मा-, एक बटा तीन माइनस मार्किंग टेस्ट में रहेगी। अगर कोई प्रश्न गलत करते हो तो आपके 1/3 नंबर कम हो जाएंगे, क्योंकि एग्जाम में भी आपके 1/3 माइनस मार्किंग रहने वाली है। तो पहला प्रश्न देखेंगे। आपके प्रश्न संख्या 1 में आपसे क्या पूछा जा रहा है साथियों, कोई भूखा न सोए की संकल्पना पर आधारित योजना है। 1 रुपये किलो गेहूं योजना, पालनहार योजना, इंदिरा रसोई योजना और शुद्ध के लिए युद्ध योजना। देखिए, कोई भूखा न सोए इस संकल्पना पर आधारित जो योजना आपको यहाँ पर लग रही है उस योजना का चुनाव आपको प्रश्न संख्या 1 में करना है। तो बताइए पहले प्रश्न में आपका कौन सा विकल्प सही रहेगा। तो मित्रों राइट आंसर देख लेते हैं कि भाई प्रश्न 1 में आपका कौन सा विकल्प सही है। देखिए, ये जो संकल्पना है कि कोई भी भूखा न सोए, इसके लिए इंदिरा रसोई योजना की शुरुआत की गई। कौन सी योजना की, कौन सी योजना की शुरुआत की गई? इंदिरा रसोई योजना की शुरुआत की गई थी। इसमें साथियों इंदिरा रसोई योजना में बहुत ही कम, बिल्कुल न्यूनतम राशि में उपलब्ध, भोजन उपलब्ध कराया जाता है। ठीक है, विकल्प आपके 3 प्रश्न संख्या 1 में सही है। प्रश्न 2 की ओर बढ़ते हैं। तो चलिए दूसरा प्रश्न देखेंगे। प्रश्न संख्या 2 में आपसे क्या पूछ रहा है, ई शासन की किस सेवा के अंतर्गत मोटर वाहन पंजीकरण किया जा सकता है? ई नागरिक, ई परिवहन, ई औषधि और इनमें से सभी। तो देखिए प्रश्न संख्या 3 में कौन सा विकल्प आपका सही है? ई शासन की किस सेवा के अंतर्गत मोटर वाहन पंजीकरण किया जा सकता है? तो मोटर वाहन का जो हम पंजीकरण करते हैं, कोई भी हम गाड़ी लेते हैं तो उसका पंजीकरण कराना जरूरी होता है साथियों। तो ये ई परिवहन की सेवा के अंतर्गत किया जाता है। किस सेवा के अंतर्गत किया जाता है? ई परिवहन सेवा के अंतर्गत। विकल्प 2 आपके साथियों प्रश्न संख्या 2 का सही उत्तर है। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या 3 की ओर। तीसरा प्रश्न देख लेते हैं, मुख्यमंत्री शुभ लक्ष्मी योजना कब आरंभ की गई?
एक अप्रैल 2013, एक अप्रैल 2014, एक अप्रैल 2015 और एक अप्रैल 2016। बात की जा रही है मुख्यमंत्री शुभ लक्ष्मी योजना की। तो साथियों इसकी शुरुआत कब की गई ये आपको प्रश्न तीन में बताना है। देखिए तीसरे प्रश्न का जो सही उत्तर रहेगा आपके वो रहेगा विकल्प नंबर एक, एक अप्रैल 2013 को। कब? एक अप्रैल 2013 को मुख्यमंत्री शुभ लक्ष्मी योजना की शुरुआत की गई थी। और ये जो मुख्यमंत्री शुभ लक्ष्मी योजना है साथियों, इस योजना का जो शुभारंभ किया गया था उसका उद्देश्य था कि बालिका जन्म को प्रोत्साहन मिले, क्योंकि कई जगह ऐसा होता है कि बालिका, ये पता पहले लगा लिया जाता है कि भाई गर्भ में बालक है या बालिका, अगर बालिका है तो उसको मार दिया जाता है साथियों गर्भ में ही, ठीक है ना। तो इस प्रकार से ये चीज़ें होती थी, इसी वजह से मुख्यमंत्री शुभ लक्ष्मी योजना का का आरंभ किया गया ताकि जो जो बालिका मृत्यु दर है उसको कम किया जा सके। विकल्प एक आपके प्रश्न तीन में सही है। प्रश्न संख्या चार की ओर बढ़ेंगे। चौथा प्रश्न देख लेते हैं साथियों। देखिएगा आज का ये सेकंड वीडियो है, ठीक है ना, आज का ये सेकंड वीडियो है। पहला वीडियो राजस्थान की जो क्रांति है, अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी राजस्थान में, तो उसका फाइनल पार्ट मतलब क्लास नंबर बारह जो है साथियों वो मैं अपलोड कर चुका हूं। अगर उसको नहीं देखा है तो उसको एक बार जरूर देखिएगा। और साथ ही सभी को पता होगा कि study with PN Lodha application पर जो भूगोल का गोल्डन टेस्ट नंबर सात है उसको भी सुबह अपलोड कर दिया था। एक सौ उनचास रुपये की जो टेस्ट सीरीज चलाई जा रही है जिस पर लगभग नब्बे के आसपास आपके टेस्ट हो चुके हैं। तो नवंबर नवंबर के महीने में आप अगर इस टेस्ट सीरीज को ज्वाइन करते हो तो ये जो नब्बे टेस्ट है ये पिछले नब्बे टेस्ट आपको उपलब्ध हो जाएंगे। नवंबर के बाद में ये टेस्ट उपलब्ध नहीं हो पाएंगे साथियों। तो अगर आपने ऐप को डाउनलोड नहीं कर, कर रखा है तो मैंने कमेंट बॉक्स में भी ऐप का लिंक दे दिया है, वहाँ से आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। और आप प्ले स्टोर पर जाकर भी आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। Study with PN Lodha के नाम से ऐप को सर्च करोगे तो आपको ऐप मिल जाएगा। और 149 वाला जो कोर्स है लेवल एक प्लस लेवल दो के लिए, दोनों लेवल के लिए है, जिसमें मैराथन टेस्टों का भी आयोजन किया जाता है। तो चलिए प्रश्न नंबर चार में आपसे क्या पूछ रहा है, इंटरनेट से जुड़ने के लिए हमें किसकी सहायता लेनी होती है? डब्ल्यू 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 की, I S P की, एच टी टी पी की और एल ए एन की। देखो यदि हमें इंटरनेट से जुड़ना है तो आप किसकी सहायता लोगे इनमें से? साथियों प्रश्न संख्या चार का सही आंसर देखें तो आपका सही आंसर रहेगा विकल्प नंबर, प्रश्न संख्या चार में सॉरी विकल्प नंबर दो I S P. क्या रहेगा? I S P की जरूरत पड़ेगी हमें इंटरनेट से जुड़ने के लिए। I S P क्या होता है? तो इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, जो भी इंटरनेट सर्विस को प्रोवाइड करवाता है उससे हमें जुड़ने की ज़रूरत पड़ेगी। जैसे हमारे पास जो सिमें होती है ना साथियों, जैसे आपके पास एयरटेल है, वोडाफोन है, जियो है, बी एस एन एल है या अन्य कोई भी सिम है साथियों, तो ये सिमें हम नेट का रिचार्ज करते हैं इन सिमों में अपने नम-, मोबाइल नंबर पर, और हम मोबाइल में इंटरनेट का यूज कर लेते हैं। तो ये इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर के अंतर्गत ये चीज़ आती है। तो विकल्प नंबर आपका जो दो है प्रश्न चार का सही उत्तर है। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या पाँच की। पांचवा प्रश्न आपसे क्या पूछ रहा है, प्रश्न नंबर पाँच, WHO ने कोविड नाइन्टीन को वैश्विक महामारी कब घोषित किया? 11 जनवरी 2020 को, 11 फरवरी 2020 को, 11 मार्च 2020 को और 11 अप्रैल 2020 को। तो पांचवें प्रश्न का सही आंसर बताइएगा, कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा। देखिएगा देखिएगा साथियों, हम सभी ने कोविड नाइन्टीन को भुगता है कि क्या क्या चीज़ें हमारे साथ हुई थी। यहाँ पर बात की जा रही है कि WHO ने कोविड नाइन्टीन को वैश्विक महामारी कब घोषित किया, तो आपका आंसर रहेगा 11 मार्च 2020 को। 11 मार्च 2020 को ही WHO ने कोविड नाइन्टीन को वैश्विक महामारी घोषित किया था। दिसंबर 2019 के आसपास कोविड नाइन्टीन की जो बीमारी है इसका हमें पता चला था। लगभग चीन का जो वुहान शहर है, यह बातें आप सभी जानते हो। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या छः की ओर। यहाँ थर्ड विकल्प आपका सही है। कब वैश्विक महामारी घोषित किया कोविड नाइन्टीन को WHO ने, तो 11 मार्च 2020 को। चलिए आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न संख्या छः की ओर। छठा प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर छः में आपसे क्या पूछ रहा है, व्यावसायिक संस्था के लिए डोमेन नेम होता है dot com, dot government, dot net और डॉट एजू। तो देखो व्यावसायिक संस्था की यहाँ पर बात की जा रही है। व्यावसायिक संस्था के लिए जो डोमेन नेम होता है वो आपको प्रश्न संख्या छः में बताना है। साथियों छठे प्रश्न का सही आंसर क्या रहेगा आपके, व्यावसायिक संस्था के लिए डोमेन नेम क्या होता है, डॉट कॉम। क्या होता है, डॉट कॉम होता है। अगर आप इन डोमेनों को समझ समझ सको तो बिल्कुल मैं यहाँ पर आपको क्लियर कर दूं कि अगर किसी संस्था के बाद डॉट कॉम लिखा होता है तो मतलब वो व्यावसायिक संस्था, किसी संस्था के बाद डॉट एजू लिखा होता है तो वो शैक्षणिक संस्था होती है, किसी संस्था ए, मतलब किसी संस्था के बाद में लिखा होता है डॉट नेट, भाई ये इंटरनेट जो अपन सर्च करते हैं ना उसमें लिखता है ना dot com, dot edu, dot net, तो ये डॉट नेट का मतलब इंटरनेट संस्था है, डॉट ओ आर जी का मतलब एन जी ओ संस्था है और डॉट गवर्नमेंट मतलब सरकार के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। तो ये सारी चीज़ें आपको बिल्कुल क्लियर याद होना ही चाहिए, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में डायरेक्टली यहाँ से प्रश्न आपके बन सकता है। प्रश्न नंबर सात को देखेंगे साथियों। प्रश्न नंबर सात में क्या पूछ रहा है, आरटी नियम के अनुसार PP three plus, PP four plus, PP five में आरटी में प्रवेश, प्रवेश है ना, टाइपिंग है, टाइपिंग मिस्टेक है, सिर्फ प्रवेश लिखा था मैंने, ले सकते हैं, नहीं ले सकते हैं, वैकल्पिक है और इनमें से सभी। सातवें प्रश्न का सही आंसर बताइएगा, कौन सा विकल्प आपके प्रश्न संख्या सात का सही उत्तर है। तो देखो आरटी का नियम क्या कहता है कि PP three plus, PP four plus और पीपी फाइव। अब आप सारा कंफ्यूजन तो यहाँ होगा ना, अभी मैं बता दूंगा तुरंत आंसर निकाल दोगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन कंफ्यूजन ये होगा कि पीपी थ्री प्लस क्या है, पीपी फोर प्लस क्या है और पीपी फाइव क्या है। तो साथियों मैं आप सभी को बता दूं कि इसका आंसर है नहीं ले सकते हैं। क्यों है? क्योंकि आरटी छः से चौदह वर्ष के बालकों के लिए होती है और पीपी थ्री प्लस मतलब तीन वर्ष से अधिक लेकिन चार वर्ष से कम, पीपी फोर मतलब चार वर्ष से अधिक लेकिन पाँच वर्ष से कम और पीपी फाइव मतलब छः वर्ष से कम पाँच वर्ष का बालक। तो छह से चौदह वर्ष के लिए होता है ये तो, तो मतलब ये पूर्व प्राथमिक स्तर की बात की जा रही है। किसकी बात की जा रही है? जो पूर्व प्राथमिक विद्यालय होते हैं वहां पर आरटी एक्ट लागू नहीं होता है, इसी वजह से आपके नहीं ले सकते वाला जो दूसरा विकल्प है यही आपका सही आंसर है। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न आठ की ओर। आठवां प्रश्न देख लेते हैं साथियों, प्रश्न नंबर आठ, कौन सा सर्च इंजन विद्यालयों के लिए विज्ञापन मुक्त खोज की सुविधा प्रदान करता है? विज्ञापन मुक्त खोज की सुविधा प्रदान जो करता है सर्च इंजन। सर्च इंजन जैसे अपन जैसे गूगल पे भी सर्च करते हैं, याहू पे भी सर्च करते हैं, तो विद्यालयों के लिए विज्ञापन मुक्त खोज की सुविधा जो सर्च इंजन प्रदान करता है, गूगल, बिंग, याहू और कोई नहीं। तो देखो प्रश्न संख्या आठ में सही आंसर बताइए। आप कोई भी चीज़ सर्च करते हो, ओपन करते हो किसी वेबसाइट को, तो उस पर कुछ एड भी लगे होते हैं, आपने देखा होगा साथियों। एड जो लगे होते हैं उन एड से जो वेबसाइट का जो ओनर होता है उसको इस उसकी इनकम जनरेट होती है। लेकिन एक सर्च इंजन है जिसका नाम क्या है, बिंग साथियों। ये जो सर्च इंजन है विद्यालयों के लिए विज्ञापन मुफ्त खोज की सुविधा प्रदान ये करता है। कौन सा? बिंग। विकल्प तीन आपके प्रश्न आठ का सही आंसर है। प्रश्न संख्या नौ की ओर बढ़ेंगे साथियों। नौवें प्रश्न में आपके क्या आंसर है, तो चलिए नौवां प्रश्न देख लेते हैं। Rte 2009 के अनुसार कक्षा एक से पांच तक छात्र शिक्षक का अनुपात होगा। विकल्पों को देखिएगा, तीस अनुपात एक होगा, पैंतीस अनुपात एक होगा, चालीस अनुपात एक होगा या पैंतालीस अनुपात एक होगा। तो देखो Rte 2009 क्या कहती है कि कक्षा एक से पांच तक जो प्राथमिक विद्यालय होते हैं यहाँ पर तीस छात्रों पर एक अध्यापक की नियुक्ति की जाएगी, लेकिन अगर दो सौ या इससे अधिक छात्र हो जाते हैं तो छात्र शिक्षक अनुपात चालीस एक हो जाता है। आया था ना प्रश्न पिछली रीट में साथियों, जिसपे कई कई लोगों ने रीट भी लगाई थी, लेकिन हुआ कुछ नहीं था। दो सौ से अधिक दे दे तो चालीस एक सही रहेगा, नहीं तो तीस एक सही रहेगा प्राथमिक में। यूपीएस में अगर पूछ ले तो यूपीएस का अनुपात होता है भाई पैंतीस अनुपात एक। यूपीएस मतलब कक्षा छह से आठ तक के जो विद्यालय होते हैं। तो फिर यहाँ पर विकल्प एक सही है क्योंकि यहाँ कक्षा एक से पांच की बात की जा रही है। नौवें प्रश्न में प्रथम विकल्प सही रहेगा। चलिए प्रश्न संख्या दस की ओर बढ़ेंगे। दसवें प्रश्न में आपसे क्या पूछ रहा है साथियों, प्रश्न नंबर दस, कंप्यूटर की कौन सी यूनिट अंक गणितीय एवं तार्किक क्रियाएं करने का मुख्य कार्य करती है? सीपीयू, एएलयू, आउटपुट यूनिट और इनमें से कोई भी नहीं। तो दसवें प्रश्न में बताइए मित्रों, प्रश्न संख्या दस में आपके कौन सा विकल्प सही रहेगा दिए गए प्रश्न विकल्पों में से। बात करेंगे हम कंप्यूटर की कौन सी यूनिट, यूनिट की बात की जा रही है, मतलब जो अंक गणितीय, अंक गणित से संबंधित और तार्किक क्रियाएं करने से संबंधित कार्य करती है, तो उस यूनिट का नाम आपसे पूछा गया है प्रश्न 10 में, और उस यूनिट का नाम है साथियों ए एल यू। क्या है? ए एल यू के द्वारा यह कार्य किया जाता है। विकल्प नंबर 2 आपके प्रश्न 10 का सही आंसर है। जबकि सीपीयू की अगर हम बात करें तो सीपीयू होता है कंप्यूटर का दिमाग, और इसका मुख्य कार्य क्या होता है सीपीयू का? मुख्य कार्य होता है प्रोग्रामों को क्रियान्वित करना। कौन करता है? सीपीयू। जबकि अंक गणितीय और तार्किक क्रिया कौन करता है? A L U. तो ये भी आपको याद रखना पड़ेगा। दसवें प्रश्न में आपके सेकंड विकल्प सही है। चलिए आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न संख्या 11 की ओर। ग्यारहवां प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न नंबर 11। आरटी एक्ट 2009 में कुल धाराएं हैं, 38 धाराएं हैं, उनचालीस धाराएं हैं, 27 धाराएं हैं और 37 धाराएं हैं। देखो इस प्रश्न को मैंने वापस देखो पहले भी कराया था, लेकिन इसको मैंने रिपीट इसीलिए किया है क्योंकि हमने बहुत सी बार साथियों आरटी जो एक्ट है इसमें 38 धाराएं पढ़ रखी है, ठीक है ना, बहुत सी बार। लेकिन वर्तमान में देखिएगा आरटी एक्ट 2009 में धाराओं की संख्या अगर आपसे पूछ ले, अगर प्रश्न डायरेक्टली पूछा जाए कि भाई आरटी एक्ट 2009 में कुल धाराओं की संख्या कितनी है, तो आपका आंसर रहेगा उनचालीस। कितनी है? 39 है। ये चीज बिल्कुल याद रखिएगा साथियों। ग्यारहवें प्रश्न में आपके सेकंड विकल्प सही है। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या 12 की ओर। तो बारहवां प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर 12 में क्या पूछ रहा है। वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर करिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लेना साथियों, ताकि प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। बारहवां प्रश्न है, यू आर एल का पूरा नाम है universal resource loca resource location, uniform resource location, uniform resource locator और यूनिवर्सल रिसोर्स लोकेटर। तो प्रश्न संख्या 12 का बताइए कौन सा विकल्प आपका सही उत्तर रहेगा। देखिए यू आर एल की बात की जा रही है, यू आर एल का पूरा नाम इनमें से क्या है? तो साथियों यू आर एल का अगर हम पूरा नाम देखें तो इसका पूरा नाम होता है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। क्या होता है? Uniform resource locator. URL हम कहते हैं ना कि ले इसका यूआरएल बता, तो यूआरएल का मतलब होता है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। विकल्प नंबर आपका जो तीन है प्रश्न संख्या बारह का सही उत्तर है। चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या तेरह की ओर। तेरहवां प्रश्न देख लेंगे मित्रों। प्रश्न नंबर तेरह में आपसे क्या पूछ रहा है, NEP 2020 में कौन सी कक्षा से, कौन सी कक्षा से व्यावसायिक शिक्षा शुरू करने की बात की गई है? कि जिस कक्षा से हम बालक को व्यावसायिक शिक्षा प्रदान करने की शुरुआत करेंगे वो कौन सी कक्षा है NEP 2020 के अंतर्गत? तो पांचवी कक्षा से, आठवीं कक्षा से, छठी कक्षा से और ग्यारहवीं कक्षा से। प्रश्न संख्या तेरह का सही उत्तर बताइए, कौन से विकल्प का चुनाव करोगे तेरहवें प्रश्न में? तो साथियों राइट आंसर देखे। देखिए NEP 2020 क्या कह रही है कि बालक जब कक्षा छह में प्रवेश लेगा, कौन सी कक्षा में? छह में, मतलब पांचवी पास करने के बाद छठी कक्षा में जब बालक प्रवेश लेगा तो छठी कक्षा से उसको व्यावसायिक शिक्षा प्रदान की जाएगी। किसमें? NEP 2020 में। तो फिर कौन सा विकल्प आपके सही हो जाता है प्रश्न संख्या तेरह में? विकल्प नंबर जो तीन है आपके तेरहवें प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर है साथियों।
किसी प्रश्न में कहीं कोई छोटी त्रुटि दिखे तो बिल्कुल आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। प्रश्न चौदह की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर चौदह है, कौन सा आउटपुट उपकरण कंप्यूटर स्क्रीन को बड़े पर्दे पर दिखाता है? मॉनिटर, प्रिंटर, प्रोजेक्टर और स्पीकर। बताइए प्रश्न संख्या चौदह में कौन से विकल्प का चुनाव करोगे? बात की जा रही है आउटपुट उपकरण, आउटपुट की बात की जा रही है, इनपुट की बात नहीं की जा रही है। कंप्यूटर स्क्रीन को बड़े पर्दे पर दिखाता है। तो साथियों कंप्यूटर जो स्क्रीन होती है, हमने कई जगह वीसी वगैरह देखी है, तो जो कंप्यूटर की छोटी सी स्क्रीन है उसको हम बड़े पर्दे पर देखते हैं। और बड़े पर्दे पर किस माध्यम से देखते हैं? प्रोजेक्टर के माध्यम से देखते हैं। भाई आप किस माध्यम से देखते हो? हम तो प्रोजेक्टर के माध्यम से देखते हैं और आप भी प्रोजेक्टर के माध्यम से ही कंप्यूटर की स्क्रीन को बड़े पर्दे पर देखते हो। तो कौन सा विकल्प सही है साथियों प्रश्न चौदह में? विकल्प नंबर जो तीन है ये आपके चौदहवें प्रश्न का सही उत्तर है। चलिए पंद्रहवां प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न संख्या पंद्रह। देखिएगा प्रश्न नंबर पंद्रह को, एक वर्ष में विद्यालय प्रबंधन समिति की साधारण सभा की न्यूनतम कितनी बैठकें होना आवश्यक है? दो बैठकें, तीन बैठकें, चार बैठकें और पांच बैठकें। विद्यालय प्रबंधन समिति की यहाँ पर बात की जा रही है साथियों। एक वर्ष में, एक वर्ष की यहाँ अगर हम बात करें तो पूरे वर्ष में कम से कम विद्यालय प्रबंधन समिति की चार बैठकें होना आवश्यक है। कितनी? चार बैठकें होना बहुत ही आवश्यक है। विकल्प नंबर आपका तीन प्रश्न संख्या पंद्रह का सही आंसर है। चलिए आगे बढ़ेंगे। मतलब ये देखो चार बैठकें होना आवश्यक है ना, तो मतलब प्रत्येक तीन माह में एक बैठक होना आवश्यक है और उसका रिकॉर्ड शाला दर्पण पर भी अपडेट किया जाता है कि हमने जो बैठक की है इसमें क्या-क्या निर्णय लिए गए हैं, क्या-क्या सुझाव दिए गए हैं, क्या-क्या सुधार किए गए हैं, क्या-क्या विकास के लिए कार्य किए गए हैं। तो विकल्प तीन आपके प्रश्न पंद्रह में सही है। चलिए सोलहवां प्रश्न देख लेते हैं। आपके प्रश्न संख्या सोलह में आपसे क्या पूछ रहा है। तो प्रश्न संख्या सोलह है मित्रों आपके, माउस की सहायता से किसी ऑब्जेक्ट को किससे खोला जाता है? सिंगल क्लिक से, डबल क्लिक से, राइट क्लिक से और ड्रैग ड्रैग ड्रॉप से। तो प्रश्न संख्या सोलह में अगर आपने माउस का यूज किया है, माउस मतलब वो जो अपन कंप्यूटर चलाते हैं, जानते हो ना सभी माउस को, तो माउस का जो यूज किया जाता है साथियों, जैसे लैपटॉप या यदि आप चला रहे हो या फिर आप कंप्यूटर चला रहे हो तो बिल्कुल माउस की सहायता, माउस का हम उसमें उपयोग करते हैं। अब साथियों जो माउस होता है, माउस में इस प्रकार से दो बटन लगे होते हैं और बीच में ये कर्सर भी होता है, ठीक है ना। यहाँ पे कर्सर क्या हो घुमाने का, जिससे कर्सर ऊपर नीचे जाता है। तो अगर हम देखें यहाँ पर बात की जा रही है माउस की सहायता से किसी ऑब्जेक्ट को किससे खोला जाता है, तो साथियों सिंगल क्लिक से, एक बार टच करने से कोई फोल्डर ओपन नहीं होता है, बल्कि एक साथ डबल क्लिक करना होता है। एक साथ कितनी बार क्लिक करना होता है, डबल बार क्लिक करना होता है, तब जाकर के हम किसी ऑब्जेक्ट को खोल सकते हैं। किसकी सहायता से, माउस की सहायता से। विकल्प नंबर कौन सा आपका सही है? प्रश्न संख्या 16 में सेकंड विकल्प आपका सही आंसर होगा। चलिए प्रश्न संख्या 17 की ओर बढ़ते हैं। आपके प्रश्न नंबर 17 में क्या पूछ रहा है, स्टार बैक टू स्कूल किसका भाग है? दीक्षा का भाग है, निष्ठा का भाग है, एस I Q E का भाग है और R K S M B K का भाग है। तो यहाँ पर स्टार बैक टू स्कूल की बात की जा रही है साथियों। प्रश्न संख्या आपके 17 में कौन सा विकल्प आपका सही आंसर रहेगा? देखिए अगर हम बात करें स्टार बैक टू स्कूल की बात की जा रही है यहाँ पर, तो ये दीक्षा का भाग तो नहीं है। ये दीक्षा का भाग अगर आप करते हो तो ये गलत है। ये निष्ठा का भाग भी जो दूसरे विकल्प में दे रखा है इसका भी ये भाग नहीं है साथियों। ये एस I Q E का भी भाग नहीं है, बल्कि ये किसका भाग है, R K S M B K, जो राजस्थान के शिक्षा में बढ़ते कदम कार्यक्रम है, जिसकी शुरुआत 11 जुलाई 2022 से की गई थी साथियों। इसी के अंतर्गत 5 अगस्त से तो बेस लाइन असेसमेंट शुरू किया था, बेस लाइन असेसमेंट 5 अगस्त से शुरू किया था। स्टार बैक टू स्कूल जो उपचारात्मक कार्यक्रम है, ये एक जो कक्षा 3 से 8 तक चलाया जा रहा है और एक उपचारात्मक शिक्षण कक्षा 9 से 12 के लिए चला जा, चलाया जा रहा है। तो ये सारी चीजें R K S M B K से संबंधित है, राजस्थान के शिक्षा में बढ़ते कदम। विकल्प नंबर आपका जो 4 है प्रश्न संख्या 17 का सही उत्तर होगा। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या 18 की ओर। 18वां प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न संख्या 18 में क्या पूछ रहा है, वीडियो प्रोग्राम है, शैक्षिक तकनीकी द्वितीय है, शैक्षिक तकनीकी प्रथम है, दोनों हैं और इनमें से कोई भी नहीं। तो देखिए वीडियो प्रोग्राम की बात की जा रही है प्रश्न संख्या 18 में, ए, कौन सा विकल्प का चुनाव करोगे? तो कोई नहीं वाला आपका आंसर होता नहीं है। अब तीसरा, दूसरा या पहला, कौन सा विकल्प सही रहेगा साथियों प्रश्न संख्या 18 में? बताइएगा 18वें प्रश्न का सही उत्तर। तो देखो वीडियो प्रोग्राम जो होता है ये शैक्षिक तकनीकी द्वितीय में सम्मिलित होता है। किसमें सम्मिलित होता है? शैक्षिक तकनीकी द्वितीय में। देखो शैक्षिक तकनीकी द्वितीय और शैक्षिक तकनीकी प्रथम, शैक्षिक तकनीकी द्वितीय को तो कहा जाता है कोमल उपागम। क्या कहा जाता है? कोमल उपागम। और शैक्षिक तकनीकी प्रथम को कहा जाता है कठोर उपागम, ठीक है ना, कठोर उपागम। तो कोमल उपागम को मृदु उपागम के नाम से भी जानते हैं, ये भी याद आपको प्रश्न इसमें रखना है। तो 18वें प्रश्न में फिर कौन सा सही रहेगा साथियों? वीडियो प्रोग्राम क्या है? शैक्षिक तकनीकी द्वितीय या कोमल उपागम है। विकल्प एक आपके 18वें प्रश्न का सही उत्तर है। चलिए आज के सेकंड लास्ट प्रश्न की ओर बढ़ेंगे साथियों, जो 19वां प्रश्न है। तो 19वें प्रश्न में आपसे क्या पूछा जा रहा है, देखिएगा प्रश्न संख्या 19 को। प्रश्न नंबर 19 है आपके, दीक्षा राइज कार्यक्रम किसके सहयोग से आरंभ किया गया? एनसीटी के सहयोग से, एनसीईआरटी के सहयोग से, निष्ठा के सहयोग से और सीबीएसई के सहयोग से। प्रश्न संख्या 19 का बताओ भाई, कौन सा विकल्प आपका सही आंसर रहेगा प्रश्न संख्या 19 में? तो सही आंसर देख ले कि भाई जो दीक्षा राइज प्रोग्राम है इसका सहयोग जिसके आरंभ से किया गया वो था एनसीटीई। एनसीटीई यही है जो साथियों शिक्षकों को प्रशिक्षण देने का कार्य भी एनसीटीई के द्वारा ही किया जाता है। विकल्प आपके एक प्रश्न संख्या 19 का सही उत्तर है। अब आज का अंतिम और बीसवां प्रश्न देखेंगे। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जाना कितने प्रश्न सही हुए हैं नेगेटिव मार्किंग के बाद में। और जो ऐप है साथियों STUDY WITH PN LODHA, इसको जरूर डाउनलोड करिएगा। और चाहे लेवल एक हो या लेवल दो हो, सभी के लिए एक सौ उनचास रुपये की टेस्ट सीरीज ऐप पर उपलब्ध है। देखिएगा अंतिम प्रश्न है, अक्षत योजना का नवीन नाम क्या है? राजस्थान घर घर औषधि योजना, आयुष्मान भारत योजना, मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना और मुख्यमंत्री युवा संबल योजना। तो अक्षत योजना का नवीन नाम आपसे प्रश्न संख्या 20 में पूछा जा रहा है। कौन से विकल्प का चुनाव करोगे प्रश्न नंबर 20 में? तो भाई राजस्थान घर घर औषधि योजना इसका नवीन नाम, देखो अक्षत योजना का नवीन नाम नहीं है, ना ही आयुष्मान भारत योजना का है, ना ही मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना का है। बल्कि जो मुख्यमंत्री युवा संबल योजना है साथियों, इसका पहले क्या नाम था? अक्षत योजना। इस अक्षत योजना को नए तरीके से लॉन्च किया गया जिसका नाम भी क्या रखा गया? मुख्यमंत्री युवा संबल योजना। और ये योजना फरवरी 2019 को लॉन्च की गई, जबकि जुलाई 2019 को इस योजना को लागू कर दिया गया। तो फिर फोर्थ विकल्प आपके बीसवें प्रश्न का सही आंसर है। अब ये 12 टेस्ट आपके कंप्लीट हो चुके हैं, 18 टेस्ट आने और बाकी है शैक्षिक परिदृश्य के सभी टॉपिक से। तो मिलते हैं जल्दी अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद सभी का वीडियो को पूरा देखने के लिए।